ये क्या क्वेश्चन है, आसान ही होगा कुछ, हो गया ये बताता हूँ अभी। आओ बच्चों, पहले तो डिस्ट्रीब्यूशन बताओ क्या है। नहीं, आ जाओ मेरे साथ। अगर आरुषि जी मैं y को x क्यूब ले लूं तो बताओ f y y exponential distribution आ रहा है कि नहीं आ रहा है? मैं चेक करके दिखाता हूं, ऐसे तुक्का नहीं है। ट्रांसफॉर्मेशन y एक्स क्यूब है ना, तो हमारा पीडीएफ ऑफ y क्या होता है, x में x को y टू द पावर क्या लिख दें, into d by d y of क्या, y टू द पावर नहीं, यही करेंगे d by d y of, अरे ठीक है, तो x को y to the power one by three लिख और d by d y of one by three क्या हो जाएगा।
बाय थीटा।
ट्रांसफॉर्मेशन करनी आती है क्या? करो ना ट्रांसफॉर्मेशन करके, यही बनेगा तुम्हारा। वो थ्री से थ्री कट जाएगा, सारा सॉल्व हो गया आपका। देखना यही लाल वाला जो मैंने लिखा है ये आ रहा है कि नहीं आ रहा, पहले बताओ। थैंक यू वेरी मच। वो समझ गया था मैं, तभी समझ में आया था। एक्स क्यूब लिखा, उसका डेरिवेटिव यहाँ लिखा हुआ है, एक्स क्यूब और उसका डेरिवेटिव यहाँ लिखा है, तभी समझ गया था मैं कि वाई को एक्स क्यूब लोगे तो डेरिवेटिव यहाँ है, तो इसका मतलब हो गया सॉल्व। अगर लेट भी करोगे बेटा, जैसे आप तो मनीष मलिक मेथड से ट्रांसफॉर्मेशन सिखाऊं, मनीष मलिक मेथड से ट्रांसफॉर्मेशन सीख लो भाई एक बार, किसी को सीखनी है तो। वो क्या कहता है मनीष मलिक मेथड, जीरो से इन्फिनिटी आपने फंक्शन लिखा three x square upon theta e की power minus x cube by theta d x, total क्या होनी चाहिए, अब वाई किसके बराबर है, सब बता लो, एक्स की जगह वाई लिखना है, एक्स की जगह क्या लिखना है, तो एक्स की जगह क्या लिखेगा बेटा, वाई टू द पावर, तो डी वाई किसके बराबर होगा तेरा, three x square what, limit शिमिट सब बदल दो। अब लिमिट किसकी आएगी, वाई की, थ्री एक्स स्क्वायर का डी एक्स कर दूं, अरे डी वाई कर दूं ना, ई की power minus y by theta d y, इसकी टोटल भी क्या होगी बताओ। यहां पर एक्स का पीडीएफ ये था तो वाई का पीडीएफ क्या हुआ, ये मेरा मेथड है। जैसे आप ट्वेल्थ क्लास में लेट करते थे ना, याद है आपको, वो ट्रांसफॉर्मेशन ही होती है वो, उसमें कोई फॉर्मूला वॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है आपको। चलो हो गया, पहले तो इतना काम हो गया। अब बात कर रहे हैं समेशन एक्स क्यूब मतलब समेशन वाई की। समेशन एक्स क्यूब मतलब समेशन, हाँ, तो समेशन एक्स आई क्यूब का distribution gamma n comma one by theta होगा कि नहीं? अरे वन बाय थीटा है ना पैरामीटर तो वहां पर। अब क्या पूछ रहा है भाई, पहले बताओ गामा में, गामा में सफिशिएंट स्टैटिस्टिक्स क्या होता है? हम्म, अरे समेशन एक्स आई होगा ना।
Summation x i
अरे पूछ रहा हूं समेशन एक्स आई सफिशिएंट है कि नहीं है? तो मतलब वाई सफिशिएंट है ना यहां पर, तो वाई तो एक्सपेक्टेशन निकाल रहे हैं उसका, expectation of n minus one by y, तो इंटीग्रेशन जीरो से infinity n minus one into one by y, gamma का फॉर्मूला बताओ,
y की power n minus
वन बाय थीटा की पावर एन गामा एन है ना, ई की power one by theta y, x की पावर, अरे यही होगा, तो एन माइनस वन तो एन फैक्टोरियल है यहाँ पर, तो गामा एन को एन फैक्टोरियल नहीं,
n minus
एन माइनस वन फैक्टोरियल है ये, वो तो कोई नहीं, एन माइनस वन और ये क्या है,
नहीं सर नीचे n minus one factorial
तो अभी गामा नहीं रखते हैं यार, जीरो से इन्फिनिटी, वाई बता कहाँ चला गया, पावर में चला गया ऊपर, वाई के पावर क्या हो गया, और ये वन बाई थीटा क्या हुआ, बाहर
one by theta की whole power
बाहर बाहर ना, अंदर क्या बचा, ई की पावर माइनस, इंटीग्रेशन बता आंसर बेटा,
gamma n minus one और n minus one upon one by theta की पावर एन माइनस
गामा करेक्ट है, कुछ कटे वटेगा एन, अरे गा, गा, n gamma n minus one क्या होगा, एन माइनस टू फैक्टोरियल होगा ना, तो n minus one gamma n minus one n factorial होगा ना यार, n factorial upon n factorial theta की पावर, ये कटा ना, वन बाय थीटा आया कि नहीं आया? अरे बोलो भाई, हो तो गया, ये हो गया अपना, नहीं समझ में आया?
वो सर वो दोनों n minus one factorial होते हैं।
हाँ बेटा, n minus one into gamma n minus one is n factorial.
N minus one factorial
नहीं बेटा, गामा अल्फा को alpha minus one gamma alpha minus one लिखते हैं बेटा,
सर ये दोनों मिलके एन सर वो गामा एन था ना तो वो भी तो N minus one factorial
हम्म N minus one भी आएगा ना, फिर क्या क्या आएगा?
हाँ कटेगा ऐसे ही मगर एन फैक्टोरियल नहीं sir N minus one factorial बनेगा।
अच्छा ठीक है, ओके। तो कट कटेगा कि नहीं कटेगा पहले तो चेक कटेगा ना वो, ठीक देख लो आए, आएगा ना पक्का ये।
कटेगा कटेगा।
तो ए तो ट्रू हो गया। अब आगे देखो, बी तो होगा ही नहीं ऑफ कोर्स। अब आ जाओ किस पे, unique uni unique uniformly one by theta कैसे बेटा? ये one n minus one upon T तो है, नहीं गलत, N by T is the M L E, ये करना पड़ेगा बेटा आपको, डी पार्ट आपको करना पड़ेगा। N by T is the M L E of one by T theta, ये करना पड़ेगा। M L E, M L E method करना आता है, कराऊं? लाइकलीहुड बनाना पड़ेगा, वो लॉग लाइकलीहुड ये सब करना पड़ेगा। करो करो बेटा, उतारो तो सही। पहले नहीं कराया क्या मैंने ये? नहीं कराया शायद पहले ये, पर मुझे ध्यान नहीं मुझे तो। तो आपको भाई ये निकालना पड़ेगा वन अपॉन एक्स क्यूब वाला ना, ये वाला करना पड़ेगा। हाँ हो सकता है एग्जिस्ट ना करे, करा देता हूँ मैं वैसे।
सर सी और ए वाले ऑप्शन में सर डिफरेंस क्या है सर? वो n minus one upon T ही तो बन रहा है सर, सी वाला।
जय माँ बोलो, जय माता दी बोलो बेटा। ये वन अपॉन एक्स है, समेशन वन अपॉन एक्स, और ये समेशन एक्स है, दोनों में बहुत फर्क है ना बेटा। मैं भी कराता हूँ, तो टेंशन मत ले, तो टेंशन मत ले, मैं करा रहा हूँ।
ओके सर, हाँ हाँ सर समझ गए।
अरे पहले एक्स का एक्सपेक्टेशन निकाल लेता हूँ, अपने आप ही समझ में आ जाएगा तेरे को। Expectation of one upon x cube, देख इधर बेटा, एक्स तेरे लिए कर रहा हूँ सिर्फ specially only for you. Expectation of one upon x cube, तो जीरो से infinity one upon x cube, मेरे बेटा इधर ध्यान से देखियो, three x square by theta e की power minus x cube by theta. देख एक्स क्यूब से काटेंगे इसको तो थ्री बाय थीटा बाहर आ गया, जीरो से इन्फिनिटी एक्स की पावर माइनस वन आया, तो ये तो फाइनाइट आंसर कभी हो ही नहीं सकता, दिस इज इनफाइनाइट। अरे क्योंकि एक्स की पावर क्या है यहाँ पर, अरे क्लियर है बेटा,
यस सर, यस सर, आ गया।
तो ये तो होगा ही नहीं ना, गलत हो जाएगा ये। डी आंसर आ सकता है आपका, डी चेक करना है आपको बेटा, डी का एमएलई निकाल लो।
और एमएलई भी बेटा इनवेरिएंस प्रॉपर्टी भी लगेगी, क्योंकि एमएलई आ जाएगा, थीटा कैप आ जाएगा टी बाय एन, और हमारे को यहाँ पर क्या है, एन बाय टी। तो एमएलई ऑफ जो थीटा है वो टी बाय एन आएगा, तो one by theta N by T by invariance property करा दूँ? नहीं नहीं, क्या सोच रहा है, रुको इसको क्लियर करके कराता हूँ, ये उतारो पहले सारे बच्चे। ए पार्ट है ये और ये, ये है सी पार्ट, बी तो पता ही है वो नहीं आएगा, डी पार्ट कर देता हूँ अभी, उधर कर देता हूँ। सात तो हो गए ना आज, लगातार दो तीन क्लास और देखे तो पंद्रह हो गए हैं, बीस हो जाएँगे आराम से ऑफलाइन में, तेरा मन लगा रहेगा फिर। हो गया, उतार लिया बच्चों ऑनलाइन वालों? जब भी देखता हूँ ये फॉइल हमेशा ऊपर पड़ी होती है एक, हर क्लास में उतारी होगी मैंने। आगे बढ़े, देखो लास्ट पार्ट करूँ ना, लास्ट पार्ट का सॉल्यूशन है, देखो ये रहा, likelihood is a function of theta, तो जहाँ थीटा नहीं वो हमारा नहीं, वन अपॉन थीटा की पावर एन ई की power minus one by theta summation x cube, बाकी सब छोड़ दिया मैंने पीछे। Log likelihood of theta minus n log theta minus one by theta summation x cube, differentiate with respect to theta, तो minus n by theta plus one by theta square summation x cube and equated to what, तो माइनस वन बाई थीटा बाहर ले लिया, तो थीटा कैप क्या आ गया भाई आपका, ये उधर गया, summation x cube by n आया ना, which is t by, so by invariance property, है ना, so one upon theta cap क्या हो गया, यही पूछा था, ये लो हो गया डी, डी पार्ट। ये गामा एन था ना नीचे, ये तभी गड़बड़ कर रहा था मैं। हो गया बच्चों ऑनलाइन वालों,